नमस्कार दोस्तों दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और पास बेल आइकन को दबा दें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। दोस्तों आज हम बात करेंगे जन आधार कार्ड में एक परिवार का विभाजन किस प्रकार करें। आज हम ये भी जानेंगे कि किसी भी महिला को एक जन आधार से दूसरी महिला को मुखिया किस प्रकार बना सकते हैं। यानी कि जब बच्ची की शादी हो जाती है तो वो यदि अपना जन आधार कार्ड अलग बनाना चाहती हैं तो उसे स्विप विभाजन या जन आधार का विभाजन हम किस प्रकार करेंगे, इसके बारे में आज इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी मिलेगी। तो हमें सबसे पहले emitra के डैशबोर्ड पर Jan Aadhaar enrolment seeding money withdrawal का ऑप्शन चयन करना है। हम सर्च करेंगे तो हम जन आधार की वेबसाइट पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। रिडायरेक्ट होने के बाद में हमें दो ऑप्शन दिखाई देंगे। इसमें हमें इनरोलमेंट को चयन करना है। यहाँ पर सीडिंग के ऑप्शन को नहीं, इनरोलमेंट के ऑप्शन को चुनना है। और यहाँ पर स्विफ्ट फैमिली का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसको चयन करना है और जन आधार रसीद संख्या हमें डालनी है। जिस परिवार से विभाजन होता है उसकी रसीद डालेंगे। अब मेंबर का हम यहाँ पर बायोमेट्रिक फिंगर लेंगे, तो यहाँ पर फिंगर भी ले सकते हैं। यदि आपके ओटीपी आधार से लिंक है तो आधार से ओटीपी भी भेज सकते हैं। और जन आधार से यदि आपका लिंक है मोबाइल नंबर तो जन आधार के जरिए भी आप ओटीपी से ले सकते हैं। इन किसी भी ऑप्शन से आप यहाँ से बायोमेट्रिक ऑथराइजेशन कर सकते हैं। उसके बाद में हमें वो मेंबर सेलेक्ट करना होगा जिसको का परिवार विभाजन हमें करना है, अलग से मुखिया बनाना है, वो मेंबर सेलेक्ट करना है। और यहाँ पर दस्तावेज अपलोड करना है। दस्तावेज में आप विवाह पंजीकरण और राशन कार्ड लगा सकते हैं। और यहाँ पर एक टिप्पणी लिखनी है कि अलग क्यों हो रहा है, तो यहाँ पर आपको शादी होने के कारण यहाँ पर आप टिप्पणी लिख सकते हैं, या फिर आप किसी अन्य कारण से विभाजन हो रहे या अन्यत्र नियंत्रण कहीं दूसरी जगह निवास कर रहे हैं तो वो कारण आप लिख सकते हैं। जो भी आपका कारण है वहाँ पर टिप्पणी करें में आपको ज़रूरी लिखना है, जिस कारण एक परिवार से दूसरा परिवार बन रहा है। तो आपको जो भी आपका कारण है वो यहाँ पे आपको दर्ज करना है। तो यहाँ पर हम शादी होने के कारण अलग जन आधार कार्ड बना रहे हैं, तो यहाँ पर शादी होने के कारण हम लिख लेंगे। और दोस्तों जब भी आप परिवार का विभाजन करें, स्विफ्ट फैमिली करें, तो सबसे पहले आपको ये बात ध्यान रखनी है कि मुखिया का, जिसको मुखिया बना रहे हैं उसका Bank account number और मोबाइल नंबर आपको पहले एडिटिंग करके अपडेट करना है। उसके बाद में ही ये प्रोसेस होगा, वरना ये प्रोसेस नहीं होगा।
मुखिया बनाने से पहले आपको एडिटिंग करनी होगी। एडिटिंग में आपको Bank account number और मोबाइल नंबर पहले अवश्य जोड़ देना है और उसके बाद में आप स्विफ्ट फैमिली के ज़रिए एक महिला को एक जन आधार से महिला को निकालकर मुखिया, दूसरे जन आधार की महिला मुखिया बना सकते हैं। और उसके बाद में ट्रांसफ़र फैमिली के तहत आप ससुराल पक्ष से पति को भी साथ में सम्मिलित कर सकती हैं। इस प्रकार दोस्तों आप जन आधार, एक नया जन आधार तैयार कर सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।